इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Goankar की एक प्रॉब्लम है Binary-to-ASCII code, और उसका प्रॉब्लम का स्टेटमेंट पहले उसको समझते हैं, उसके बाद उसका प्रोग्राम समझेंगे। इससे पहले जो लेक्चर है मेरा, मैंने Binary-to-ASCII और ASCII to binary मैंने वो कन्वर्ट कराया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। तो Goankar की जो स्पेसिफिक प्रॉब्लम है उसको समझ लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली आ जाती है कभी कभार, कभी कभार क्या मोस्टली आती है, क्योंकि सिलेबस उससे ही बना हुआ है। तो सबसे पहले प्रॉब्लम को समझते हैं और कैसे उसको कन्वर्ट करना है ये समझना है। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, an 8 bit binary number is stored in memory location X X five zero H. तो एक्स एक्स फाइव जीरो एच जो है उसमें, वो मेमोरी लोकेशन है रीड राइट मेमोरी की, और उसमें 8 बिट नंबर हमारा जो बाइनरी नंबर है वो हमारा पड़ा हुआ है, जिसको हमें ASCII में कन्वर्ट करना है, ठीक। तो यहाँ पर उसने स्टेप दिए हुए हैं कि क्या क्या उसमें करना है। Write and, write a program to transfer the byte to the accumulator. तो यहाँ से इस लोकेशन से जो वो बाइट पड़ी हुई है 8 बिट नंबर की, उसको उठा के लाना है accumulator में, तो मेमोरी से माइक्रोप्रोसेसर के अंदर उसको लेके आना है। सेपरेट द टू निबल्स, तो अपर और लोअर निबल। तो अगर आपका 8 बिट का कोई नंबर है तो उसमें दो निबल बनेंगी। तो सपोज करो कोई नंबर है हमारे पास, ठीक, नंबर है हमारे पास जो Goankar में दिया हुआ है वो सपोज करो नाइन एफ है, सही है, ये हमारे पास बाइनरी नंबर है। तो इसको कन्वर्ट करना है टू निबल्स में। तो निबल्स 4 बिट की निबल्स होती है, तो अगर मैं 9 को इसको 1 0 0 1 1 1 1 1 ये नंबर हमारा पड़ा हुआ है, ठीक है, तो इसको अपर और लोअर निबल में इसको हमें कन्वर्ट करना है। तो यानी हमें इससे बनाना है 0 9 0 एफ, जैसे कि हमने जो पैक्ड बी सी डी है उसको अनपैक करने के लिए किया था, बिल्कुल सेम ऐसे ही करना है, ठीक है, सेम प्रोग्राम रहेगा लगभग, ठीक है। तो कॉल द subroutine. अब देखो प्रो, जो प्रोसीजर है वो दोनों का सेम है, पर जो प्रोग्रामिंग है वो जो आर्ट है उसको आप अलग-अलग तरह से उसको बना सकते हो प्रोग्राम को, ठीक है। तो मतलब एक सा ही प्रोग्राम नहीं है, कई तरह के प्रोग्राम है, तो उसको मैं अभी डिस्कस करूंगा, इसमें अलग तरह से एक अलग वे है उसको करने का। तो उसके बाद call the subroutine to convert each nibble into ASCII hex code और store the code in memory location X X six zero and X X six one H, ठीक। उसके बाद जो दो बनेंगे तो जीरो नाइन को हमें कन्वर्ट करना है उसका ASCII जो इक्विवेलेंट है, ठीक है, ASCII equivalent में, और उसको सेव कर देना है एक्स एक्स सिक्स जीरो एच पे, और फिर जीरो एफ को उसका ASCII जो कोड है, ठीक है, और उसको सेव कर देना है कोड को सिक्सटी वन एच में। और उसके बाद यहाँ पर इसने दिया है write a subroutine to convert a binary digit zero two F into ASCII hex code, ठीक है, ASCII hex code में उसको कन्वर्ट करने का एक subroutine बनाना है अलग से। तो पहले तो ये समझते हैं कि ASCII code जो है वो बेसिकली है क्या, सही है। तो जीरो से वन टू थ्री और नाइन तक जो न्यूमरल्स के जो एस्की कोड हैं वो उसमें आप थर्टी ऐड कर दो बस। जीरो में थर्टी एच हेक्स में कन्वर्ट, हेक्स में कोड देखना, वो उसकी टेबल देख सकते हो एस्की कोड्स की, तो उसमें डेसिमल में दिए होंगे, तो आपको हेक्स वाला देखना है, हेक्स वाली टेबल निकाल लो एस्की कोड्स की, तो आपको जीरो से नाइन और जो न्यूमरल, ये तो न्यूमरल्स हो गए, और जो अल्फ़ा है, जो अल्फ़ा बिट है, जो कैपिटल अल्फ़ा, अल्फ़ा बिट है बेसिकली, जो कैपिटल ए टू एफ, उनके कोड देख लो। तो जीरो का जो कोड है उसमें अगर आप थर्टी ऐड करो तो जीरो का कोड बेसिकली थर्टी एच है, ठीक है। तो जीरो में थर्टी एच ऐड करना है, थर्टी बन जाएगा। वन में थर्टी ऐड करना है, सही है, इसको प्लस करोगे तो थर्टी वन आएगा। तो थर्टी वन एच जो कोड है वो है वन का हमारा आस्की, एस्की कोड, ठीक है। ऐसे ही फिर इसमें थर्टी ऐड कर दो तो वो थर्टी टू, ये टू का एस्की कोड है। ऐसे ही थर्टी थ्री और ऐसे ही नाइन का थर्टी नाइन है, ये एस्की कोड है, ठीक। अब जो कोड में जो डिफरेंस है वो है, अगर हम ए से चलें तो ए से A B C D E और एफ, तो जो बाइनरी है फोर बिट बाइनरी में हमारा जीरो से एफ तक आ सकता है। तो जीरो से नाइन के लिए अलग कोड है और ए से एफ तक के लिए अलग कोड है। तो जो आस्की कोड है ए का वो है फोर्टी वन एच, बी का फोर्टी टू एच, सी का फोर्टी थ्री एच, ठीक है, डी का फोर्टी फोर एच और ई का फोर्टी फाइव एच। तो सीक्वेंस में है और ये फोर्टी सिक्स एच, ऑलराइट। तो अब हमें क्या करना है, तो अब हमें एक कन्वर्जन करने के लिए उसका एक सब रूटीन बनाना है। तो पहले उसके लिए थोड़ी सी एल्गोरिथम बनानी पड़ेगी। तो देखो प्रॉब्लम तो ये है कि अगर जीरो से नाइन है तो थर्टी ऐड करना है, पर अगर ए से एफ कोई डिजिट है बाइनरी नंबर तो उसको कैसे कन्वर्ट करना है, तो उसमें क्या ऐड करें, ठीक है। तो फोर्टी वन से अगर थर्टी माइनस करूं, सही है, जैसे कि यहाँ पर है, ये डिफरेंस देख रहे हो, सही है। तो ये डिफरेंस है बेसिकली, यहाँ पर देखो ये टेन, चलो इसको इधर कर लेते हैं। तो फोर्टी वन एच माइनस पर ए भी है, ये भी इसको भी ऐड करना है, तो इसको भी देखना है कि नंबर को भी ऐड करना है। तो देखते हैं, तो इसमें हमें ऐड करना पड़ेगा जीरो से नाइन तक ऐड करेंगे थर्टी, और ए से एफ तक हम ऐड करेंगे, अगर ए से एफ तक कोई नंबर आता है तो ऐड करेंगे थर्टी सेवन एच। अब कैसे, अब यहाँ पर इसको समझ लेते हैं। देखो ए है अपने आप में ही है किसके इक्विवेलेंट, जीरो ए यानी एफ के इक्विवेलेंट है, है ना, जीरो ए मतलब टेन के इक्विवेलेंट है, एफ के इक्विवेलेंट नहीं, जीरो ए है हमारा टेन के इक्विवेलेंट, ठीक है। तो जीरो ए प्लस थर्टी करेंगे और प्लस सेवन करेंगे, सेवन एच। तो जब इसको आप ऐड करोगे थर्टी प्लस सेवन एच तो थर्टी सेवन हुआ, और फिर जीरो ए, तो अब इसको थर्टी सेवन के बाद आएगा थर्टी एट, सही है, फिर थर्टी नाइन, फिर थ्री ए, थ्री बी, फिर three C, three D, three E, three F, four zero और फिर आएगा फोर वन एच, सही है। जब इसके साथ ऐड करोगे थर्टी सेवन को, तो हमें क्या करना है, जीरो से नाइन तक थर्टी ऐड करना है, ठीक है, जीरो से नाइन तक हमें थर्टी ऐड करना है, और ए से एफ तक हमें जो ऐड करना है वो क्या ऐड करना है, अगर कोई नंबर आता है ए से एफ तक बाइनरी तो हमें ऐड करना है थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन प्लस ए करेंगे तो फोर्टी वन बनेगा, थर्टी सेवन प्लस बी करेंगे, ये हेक्स में है सारे नंबर, है ना, तो थर्टी सेवन अगर हम एच, ये भी एच, तो थर्टी सेवन प्लस बी करेंगे तो फोर्टी टू बनेगा, थर्टी सेवन प्लस सी करेंगे तो फोर्टी थ्री बनेगा। तो इस तरह का हमें ये बनाना है। तो अब यहाँ पर कोई नंबर आएगा तो उसको दो ग्रुप में डिवाइड करना है, तो जीरो से नाइन वाला ग्रुप और ए से एफ वाला ग्रुप, तो ये हमारा कंपेयर से हो जाएगा, है ना। तो अब आते हैं मेनली प्रोग्राम पे। तो ये है प्रोग्राम। तो सबसे पहले स्टैक को इनिशियलाइज करेंगे क्योंकि एक सब रूटीन को कॉल करना है, तो कॉल है हमारा आस्की, ये सब रूटीन है। एल एक्स आई एच, इस पर हमारा सोर्स पॉइंटर बना दिया है। एल एक्स आई डी को हमने डेस्टिनेशन पॉइंटर बना दिया है, जो हमारी डेटा मेमोरी है, रैम मेमोरी है, ठीक है। तो यहाँ से उठा के लाना है उस बाइनरी नंबर को, और जब उसको हम उसकी दोनों अपर और लोअर लेवल को जब कन्वर्ट करेंगे आस्की में, तो उसको सेव कराना है सिक्सटी और सिक्सटी वन में, ठीक। तो एम यहाँ से उस नंबर को उठा लाए, तो सपोज करो यहाँ नंबर है हमारा नाइन एफ, राइट, ये मान के चलते हैं कि हमारे पास नाइन एफ है। उससे आगे चलते हैं तो नाइन एफ है। अब यहाँ पर accumulator में जो है हमारे पास इस प्रोग्राम के डेटा फ्लो बनाते चलते हैं, तो यहाँ पर है हमारे पास A equals to nine F, इसको सेव करा लिया। अब B equals to A equals to हो गया नाइन एफ, ठीक है। तो ये बन गया डेटा जो है डेस्टिनेशन पॉइंटर, जहाँ पर हमारा आउटपुट जो एस की कोड आएगा उसको हमें सेव कराना है सिक्सटी और सिक्सटी वन में। यहाँ पर है ये हमारा सोर्स पॉइंटर, जहाँ से वो बाइनरी नंबर को उठा के लाएंगे। तो बाइनरी नंबर को उठा लाए, उसको ए और बी में सेव करा दिया। उसके बाद आर आर सी, तो नाइन एफ को क्या किया है यहाँ पर, इसको रोटेट किया है। तो जब इसको चार बार रोटेट करेंगे तो हमारी जो निबल है वो शिफ्ट हो जाएँगे। तो अब ये नंबर बन जाएगा एफ नाइन। <coughs> उसके बाद आस्की जो हमारा है इस सब रूटीन उसको कॉल किया। अब यहाँ पर पहुँचे, ठीक है। तो जब कॉल किया तो जीरो एफ से उसको एंडिंग कराई। तो जीरो एफ से जब उसकी एंडिंग कराएँगे तो नंबर बने बचेगा जीरो नाइन। ये किसमें है? accumulator में बचेगा, ठीक है, ये accumulator में है। तो उसके बाद उसको कंपेयर कराया जीरो ए के साथ। तो जीरो ए के कंपेयर कराने का मतलब है accumulator के कंटेंट है जीरो नाइन और कंपेयर कराया जीरो ए के साथ। तो जीरो ए ये क्या होता है, एक तरह से वर्चुअली सब्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। इसमें क्या है, accumulator के और जो यहाँ पर अगर कोई रजिस्टर है, सही है, यहाँ पर कोई रजिस्टर नहीं है, इमीडिएट वैल्यू है, तो accumulator के कंटेंट इसमें चेंज नहीं होते हैं। बस चेंज क्या होता है, वो सिर्फ ये चेक करता है कि वो उससे ग्रेटर है, लेस है, क्या है। तो वो जो रिजल्ट इफेक्ट होता है वो आता है हमारा जो फ्लैग के कंडीशन में। तो यहाँ पर दो फ्लैग हैं, जीरो फ्लैग है और एक कैरी फ्लैग है, सही है। तो compare with immediate value, compare accumulator with immediate value, तो जीरो नाइन, तो वर्चुअली क्या करता है, जीरो माइनस जीरो ए। तो यहाँ पर क्या होगा, कैरी सेट होगी, बोरो आ जाएगा, है ना। तो जब बोरो आएगा तो ये वाली कंडीशन जो है, सही है, सेटिस्फाई हो गई। जब ये सेटिस्फाई हो गई तो ये सीधा यहाँ से कहाँ आ गया, यहाँ पर, ठीक है। तो ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो ए में हमारा जीरो नाइन, तो अब जीरो नाइन यानी अब जो हमने ऊपर जो देखा है टेबल में, तो जीरो, जीरो जीरो से लेके जीरो नाइन तक हमें सिर्फ थर्टी ऐड करना है, सही है। तो यहाँ पर ये सेवन ऐड नहीं होगा, इससे सीधा जंप करेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होगा, accumulator के जो कंटेंट हैं, ठीक है, वो क्या है, जीरो नाइन एच, उसमें क्या ऐड हो जाएगा, थर्टी एच। तो रिजल्ट क्या आएगा यहाँ पर, accumulator में अब जो सेव आया होगा वो सेव होगा थर्टी नाइन एच, ठीक है। तो थर्टी नाइन एच हमारा बन गया, आ, उसका एस्की कोड है नाइन का। उसके बाद रिटर्न, रिटर्न हुए वापस यहाँ पर, तो एस टी एक्स, तो accumulator कंटेंट है थर्टी नाइन और वो हमने सेव करा दिए मेमोरी लोकेशन जो ऊपर इंडिकेट कर रही है डी रजिस्टर पेयर। तो डी रजिस्टर पेयर की जो लोकेशन है वो बनी है हमारी X X six zero H. तो उस लोकेशन में सेव है हमारा, इस लोकेशन में क्या सेव है हमारा, इस इंस्ट्रक्शन के बाद, इस इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन के बाद सेव हो गया थर्टी नाइन एच, ठीक है। उसके बाद इंक्रीमेंट कराया तो डी के कंटेंट हो गए अब हमारे यहाँ पर डी ई प्लस वन, यानी ये हो गया सिक्सटी वन, ठीक है, सिक्सटी वन हो गया। अब बी से वापस उस वैल्यू को लिया, तो यहाँ पर अब जो हमारी वैल्यू है एक accumulator में वो थी नाइन एफ़ यहाँ पर, सही है। तो इसी के लिए सेव कराया, तो बी में इसको सेव करा के रखा और बी से वापस accumulator में ले लिया, तो नाइन एफ़ आया और फिर दोबारा कॉल किया। तो हम यहाँ दोबारा जब कॉल किया इसको subroutine को, तो अब यहाँ पर बनेगा हमारा, मैं इसको ज़रा दोबारा साफ कर देता हूँ। तो यहाँ पर गए, अब accumulator कंटेंट है नाइन एफ, अब यहाँ पर आए हैं हम, तो यहाँ पर देखते हैं क्या वैल्यू आती है। तो इसके बाद फिर एंडिंग कराए, तो जब एंडिंग कराएंगे तो accumulator के कंटेंट अब यहाँ पर जो अपर वाली निबल है वो साफ हो जाएगी, तो यहाँ बचा सिर्फ जीरो एफ एच। अब कंपेयर किया इसके साथ, तो zero F minus zero A, तो कोई कैरी जनरेट होगा, कोई बोरो जनरेट नहीं होगा, सही है। ये ग्रेटर है, ये लेस है, ये दोनों हेक्स में है, है ना। तो ये वाली इंस्ट्रक्शन जो है जंप if carry, तो ये कंडीशन हो गई फॉल्स, तो ये एग्जीक्यूट अब नहीं होगी, ये एग्जीक्यूट नहीं होगी तो अब यहाँ पर जो accumulator कंटेंट है जीरो एफ वो प्लस हो जाएंगे जीरो सेवन एच के, ठीक है। फिर उसके बाद ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो गई, तो zero F plus zero seven H plus thirty H हो जाएगा। तो ये कितना बन गया, जो हमारा जीरो एफ का कोड है, सही है। तो वो हमारा आ जाएगा थर्टी सेवन और ये बनेगा हमारा, मुझे भी याद करना पड़ेगा, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, तो ये ए का, बी का, सी का, डी का, ई का और ये एफ का, जीरो सिक्स एच। तो जब इसको ऐड करोगे जीरो सिक्स, कैलकुलेटर की हेल्प से ले लो, ठीक है। तो थर्टी हेक्साडेसिमल में प्लस सेवन और प्लस एफ भी, ये जो है ये भी हेक्साडेसिमल में ही है, ठीक है। तो इन तीनों को ऐड करोगे तो फोर्टी सिक्स एच आएगा, ठीक है। उसके बाद रिटर्न, और रिटर्न के बाद accumulator के कंटेंट है हमारे अब फोर्टी सिक्स, और उसको हमने सेव करा दिया नेक्स्ट लोकेशन में, यानी सिक्सटी वन में। तो यहाँ पर जो लोकेशन है डी, सही है। अब डी के कंटेंट क्या हो गए, इंक्रीमेंट होने के बाद वो कंटेंट हो गए हमारे x x sixty one H, और उस लोकेशन में अब सेव करा दिया हमने फोर्टी सिक्स एच, जो है एफ का एस की कोड, ओके। और उसके बाद प्रोग्राम स्टॉप, बस इतना सा करना है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर एक ये मेथड ले सकते हो कि एक बार ही उसको ए एन आई कराया तो ये पूरी की पूरी जो निबल, जो पूरे का पूरे जो बाइट है, सही है, नाइन एफ, तो एक बार नाइन एफ को उसको सेव करा दिया nine F as it is, और उसको फिर रोटेट कराया, एफ नाइन बनाया, और एक ही instruction A N I zero F से उन दोनों को हम अलग अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार उसको सेंड करा तो पहले बचा था हमारे पास जीरो नाइन, अब की बार आया जीरो एफ, तो एक इंस्ट्रक्शन से कर सकते हैं, ठीक है। तो एक प्रोग्राम करने के कई तरीके होते हैं, क्लियर है। चलिए, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, और अगर कोई डाउट है तो कमेंट करें, ठीक है। चलिए, thank you.